यूट्यूबर Armaan Malik को आज सब जानते हैं। ये एक फेमस यूट्यूबर बन चुके हैं, लेकिन इनके यूट्यूबर होने की पहचान से ज़्यादा इनकी personal life ज़्यादा फेमस है। जी हाँ, दो बीवियों वाले ये यूट्यूबर काफ़ी फेमस हैं और वजह है इनकी एक नहीं बल्कि दो बीवियाँ, और दोनों के साथ इकट्ठे भी रहते हैं। अरमान ने हाल ही में अपनी दोनों बीवियों के साथ बिग बॉस 17 में जाने का चर्चा भी आया था, लेकिन इसके पीछे क्या है सच, ये हम आपको बताएंगे। बिग बॉस सीजन 17 के तमाम चेहरों में से एक Armaan Malik और उनकी दो बीवियों यानी पायल मलिक और कृतिका मलिक का भी नाम है, जो काफ़ी ज़्यादा सामने आ रहा है। लेकिन अभी कोई भी ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आई है, ना कि चैनल की तरफ से और ना ही इनकी तरफ से। Armaan Malik को तो सभी जानते होंगे, जो दो बीवियों के चलते काफ़ी ज़्यादा लाइमलाइट में रहते हैं। कुछ ना कुछ चीज़ें और कंट्रोवर्सीज हमेशा आती रहती हैं, जिसकी वजह से हमेशा ये तीनों सुर्खियों का हिस्सा बने रहते हैं। ऐसी सुर्खियों का जो बिग बॉस के कंट्रोवर्शियल कॉन्टेस्टेंट लिस्ट की क्राइटेरिया को काफ़ी हद तक फुलफिल भी करती है। अगर Armaan Malik के शुरुआती दिनों की बात की जाए तो ये टिकटॉक पर वीडियो बनाते थे अपनी पत्नी पायल मलिक के साथ, लेकिन जैसे ही टिकटॉक भारत में बंद हुआ, इन्होंने इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर अपना प्रोफाइल बनाया और उसके बाद से ही इनको काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्धि मिल गई। Armaan Malik ने अब अपना धर्म परिवर्तन भी कर लिया है, क्योंकि उनको दो शादी करनी थी और दो शादियों की मंजूरी हिंदू धर्म नहीं देता है। अगर देखा जाए तो इनका जन्म राजस्थान में सन 1990 में हुआ था और अगर इनकी ज़िंदगी की बात की जाए तो इन्होंने पायल मलिक से शादी की थी और दोनों का एक बेटा भी है जिसका नाम है चिरायु मलिक। शादी के कुछ साल बाद ही पायल से मिलने उनकी फ्रेंड कृतिका उनके घर पर आई थी और एक ही मीटिंग में अरमान और कृतिका को एक दूसरे से प्यार भी हो गया और दोनों ने साथ रहने और शादी करने का फैसला लिया। कृतिका और पायल ने अपने चैनल पर एक लव स्टोरी व्लॉग भी शेयर किया है, जिसमें उन दोनों ने इस बात को बताया कि कृतिका और अरमान की शादी पायल की रजामंदी से ही हुई है। फिलहाल पूरी फैमिली इकट्ठे चंडीगढ़ में रहती है और अभी पायल ने दो बच्चों को जन्म दिया है, जिसमें से एक लड़का और एक लड़की है और कृतिका ने भी एक लड़के को जन्म दिया है। फिलहाल बिग बॉस 17 की गलियों से एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आई है, जिसमें कि ये बताया जा रहा है कि Armaan Malik अपनी दोनों बीवियों के साथ बिग बॉस 17 के घर में जाएंगे और इनका सामना खुशी चौधरी और विवेक चौधरी से होगा, जो कि एक फेमस यूट्यूबर हैं। कुछ समय पहले भी विवेक चौधरी और Armaan Malik की आपस में काफ़ी सारी कंट्रोवर्सीज चल रही थीं। अब उनका बिग बॉस में आमने सामने होना खुद में ही दिलचस्प होगा। कुछ समय पहले अरमान की बहन ने भी वीडियो बनाकर उन पर काफ़ी सारे एलिगेशंस लगाए थे। हालांकि इतनी सारी कंट्रोवर्सी साथ लेकर ये तीनों कैसे बिग बॉस के घर में सरवाइव करेंगे, ये एक अलग मज़ा होगा। इस पूरे न्यूज़ पर क्या है आपकी राय, कमेंट में लिखकर ज़रूर बताना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए Series ON OTT को फॉलो कर लेना।